इस्तिफा देना चाहिए इस्तिफा देना चाहिए हम भारतिय लोगों के बीच देश और समद्धान के खिलाफ अन्याए पर हमारे ग्रह मंत्री को इस्तिफा देना चाहिए उनको इस्तिफा देना चाहिए इस्तिफा देना चाहिए हमारे देश वासियों के बीच में अन्याए पर रोक लगानी चाहिए इस्तिफा देना चाहिए हमारे देश के समद्धान के प्रति अन्याए पर रोक लगानी चाहिए have a nice day yeah, say it ok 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 नमस्कार पुलिटेन में आपका स्वागत है नमस्कार में इस सेलसले में कुछ लोगों को अरेस्क किया गया है सूचना है कि आतंगवादियों का लीडर पुलिस के हाथ च्ड़ गया है ग्रह मंत्री के लोगों का कहना है कि राजे में फ्ैल रही आतंगी कदवितियों के खिलाफ उनकी पकड मजबूत होती जा रहे हैं ग्रह मंत्री का कहना है कि सभी आतंगवादी जल्दी पकड़े जाएंगे मंत्री जी का कहना है कि राजे में अलग-अलग जगों पर बंबलस्ट करने वाले आतंगवादियों को पुलिस भूरने में जूटी हुई है वही दूसरी ओर साइबर सेल का कहना है कि मुंबई में प्राइबिट सेंटर से ये मेल भेजा गया है और ये सच है ये जोट ये पता नहीं उस दिनों से ऐसी गलत आफवा फैलने की वज़े से पुलिस प्रशासन और पबलिक के बीच में डर पैदा हो गया है हो सकता है ये दूसरा मेल भी आफवा फैलाने के लिए भीजा गया हो फिर भी दूसरे राजियों में जो बंब लास्ट हुए हैं उनको मत्दे नजर रखते हुए इस मेल के खिलाफ एक्शन लेना बहुत जरूरी है इस तरीके के जो मेल मिले हैं उनको मत्दे नजर रखते हुए इन जगों की सुरक्षा टाइट कर दी गई है पुलिस आयूत का कहना है कि कभी-कभी स्टुडेंट भी इस तरीके की हरकते करते हैं और इस तरीके के अफवास से पुलिस का टाइम बरबाद होता है इसलिए कई बार ऐसे केसों को नजर अंदाज करना पड़ता है लेकिन फिलहाल पुलिस डेपार्टमेंट का कहना है कि मुंबई में अलग-अलग जगों पर बंबलास्ट होगा ऐसा जो मेल मिला है उसको लेकर हम चुप-चाप नहीं बैठ सकते हैं ऐसी परिस्तिती में ग्रह मंत्री ने सबको एक चुट होकर एक्शन लेने की बात कही है इसां में अलग-ईदा राल कि प्रफकर होकी बात का का कि मुंबश सकते हुआ झाल झाल प्रयों के प्रहुआ के लुँआ से इावा क्यों कर भी से भी opens jsneg NATO प्रवाइब दूर्वाइब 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 हाँ कॉन बोल रहा है हाँ ठीक है ठीक हम पोच गये हैं मैं बाद में बात करता हूँ मैंने कहा रहा बाद में बात करता हूँ सर मुंबई में होने वाले बंबिसफोटो के बारे में आपको क्या जानकारी मिली है जो मेल मिले हैं वो सही है या गलत सर बिसफोट के बारे में आपको जो खबर मिली है वो कहां से मिली है इस केस की जो तहकीकात कर रहे हैं उनका नाम है मुहम्मद इकबाल जो अपना काम बहुत अच्छे से कर रहे हैं आप रिपोर्टर लोग भी बड़े अच्छे से काम कर रहे हैं सर पिछले कुछ दिनों से लोग डर के साए में जी रहे हैं और उनके साथ अन्याई भी हो रहा है इसके पीछे आतंकवादियों का हाथ है इसके बावजूद भी आप एक्शन क्यों नहीं ले रहे हैं मैं कहे रहा हूँ ना इस केस की तहकिकात मोहमब इकबाल कर रहे हैं इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता राज्य के लोग जो डर के साए में जी रहे हैं सब कुछ पुलिस के हाथों पे छोड़ करके सारे दल एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं हाथसे को काबू करने के बज़ाए साब आपस में लड़ रहे हैं इसके बावजूद भी आप अपने परिवार से मुझे करो मेरे पत्रकार भाई हो जरा रास्ता भी तो छोड़ो मंतरी जी की बीवी को यहां डिलीवर के लिए एडमिट किया गया है इस तरह के बाते करने के लिए हम बाद में समय निकालकर इंट्रव्यू के लिए बुलाएंगे आपको अभी आप लोग जाएए जाएए आप सर आप चलिए ना सर आपने कोई जवाब नहीं दिया है दोस्तो मेरी बात सुनो तुम किस चैनल की वज़े से मुझे उक्सा रहे हो हाँ कुस दिनों में तुम्हारी उम्र भी बढ़ जाएगी मैं भी एक इंसान हूँ साथ मैं पती हूँ वही फर्ज निमाने आया हूँ शादी के 10 साल बाद आज मेरा एक बच्चा होने वाला है इस समय पती और बाप का फर्ज निमाना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है जो अपने परिवार को चला सकता है वह इंसान देश को चला सकता है सर आप भी मंत्री बनने से पहले एक आम आदमी ही थे घर परिवार के साथ आप देश की भी रक्षा करेंगे लेकिन फिर भी मेरे लिए ये सब सवाल करना बहुत ज़रूरी है एक इंसान का फर्ज वाँ से शुरू होता है जहां से उसका परिवार मा, बाप, बहन, भाई, बीबी, बच्चे और उन सभी लोगों के लिए एक वक्त का खाना थोड़े से प्यार ज़रूरत पढ़ने पर दवा ये सब जो देटा है वोई एक जिमेदार इंसान होता है उसके बिना मंच पे भाशन देना बस एक नाटकी होता है हाँ, ठीक है, ठीक है यहाँ डरने की ज़रूरत नहीं है जो भी केस मुहम्मद इकबाल ने लिया है उसे पूरा किये वेगर कभी नहीं छोड़ता है आप लोगों के लिए कोई नई ख़बर नहीं है आप लोग अच्छी तरह जानते हैं कि हम हारेंगी नहीं आप कॉपरेट कीजिए यह मेरे सवाल का जवाब नहीं है अभी किस्थिती में आतंगवादियों पर रोक लगाने के लिए और लोगों के दिलों से डर निकालने के लिए आपने क्या किया है सुनो, हमारा ये देश भगवान का देश है गाड्स ओन कंट्री इसलिए, यहाँ पर पहला सवाल जो होता है उसका जवाब देने के लिए अरे, खुद साक्षात भगवान आते हैं आज की ताजा खबर मुंबई में तीवरता से बढ़ते हुए आतंग को रोकने के लिए इस केस को स्पेशल आफिसर मुहमद इकबाल को सौपा गया है ग्रेमन के अपनी बीबी के डिलिविरी के लिए अलाइट सूपर स्पेशल इडी हॉस्पेडल में अपने परिवार से मिलने गया है उन्होंने मीडिया के सामने ये बात कही कि मुहमद इकबाल इस केस के नए आफिसर होंगे जो हर हाल में इस केस को सौल करके रहेंगे ऐसा मंतरी जी का मानना है हाई अच्चू कहां जा रहे हो पापा को लेकर डॉक्टर अंकल से मिलने जा रहे हूँ क्यों क्या हुआ बताओ न अच्चू बताओ न कोई सर्प्राइज है नहीं बेटी ये डॉक्टर अंकल को एक तोफा देना चाथ है न ये देखो ट्रॉइंग भी है ये डॉक्टर अंकल के लिए है जर्ण मुझे भी दिखाओ न सिर्फ ट्रॉइंग ही नहीं गाना भी लिखा है ऐसी बात है क्या गाना जर्ण गाकर सुनाओ मुझे भी तो सुनना है ये पॉड़ मे euroाँ ट्रॉड्व मुझे ट्रॉड़ी किके वोदाएक प्लाइब अबाएक बार दोचे लिए भार्श आपीर सकाल वोच्ट आपड़ा है प्लाइब आपड़ा है वोच्ट प्लाइब प्लाइब लिए प्लाइब बड़ा है प्रोड़ी दो सरी क्या हो डोक्टर कुछ नहीं दर्द काम करने के लिए स्ट्रिप्ट दे रहा हूं सिस्टर जड़ा बालकु बालचर को पुलाओ ना की का सर्थ स्ट्रिप्ट। अरे अच्छु तुम डॉक्टर अंकल से मिलना हैं डॉक्टर अंकल अभी बिजी है बेटी हम रूम पर चलते हैं डॉक्टर अंकल वह ही आ जाएंगे कितना टाइम हो गया अभी तक नहीं आ है तुम चिंता मत करो वह आ जाएंगे इसको डॉक्टर अंकल को एक तौफ़ा देना है इसका सर्प्राइज गिफ्ट है लाओ मुझे दो मैं दे दूँगी चलो बेटी हम चलते हैं चलो ये लड़की कौन है अरे आपनी जानती ये हमारे सर की बेटी है वो कॉलेज में प्रफेसर थे चार महीने पहले उनका एक्सिडेंट हो गया था अपनी फैमिली को खो चुके है ये इनकी बेटी है अच्चू उस हादसे में बस ये दो लोग ही बच पाए साहब चल नहीं पाते हैं पर उनकी बेटी एकदम ठीक ठाक है अपने पिता को संभालना खाना खिलाना दवा पिलाना सब अच्चू ही करती है बहुत ही प्यारी बच्ची है आप भी डॉक्टर साब ये क्या कर रहे हो एक इंसान इतना दर से तडप रहा है और आप उसकी पल्स चेक कर रहे हो उन्हें उठाव चल्दी और लेवर उपे ले जाओ सर ये एक मंदरी की बीबी है डॉक्टर ये तुम्हारे लिए नॉर्मल होगा लेकिन हम लोगे के लि डॉक्तर बाल गुपाल साथ को मपंगश पनादाए ना ये किसी को तो बुलाने दो एलाज तू शुरू करो आप पोले बाल गुपाल जी को बुलाईए निज कोई फायदा नहीं जब उनका काम खतम हो जायता हो वो सामने से सोन करेंगे अतना नहींद काम खत्म हो कि अगुआ कि अगुआ कि अगुआ कि अगुआ कि अगुआ कि अगुआ कि इस डॉक्टर बाल बोपाल है सर मंत्री जी की बीबी को लेबर बेन हो रहा है उनको लेबर बोर्ड में शिप्ट करने के लिए जित करें डॉक्टर मंत्री जी की बीवी को लेबर बेन शुरू हो गया है तो और एक आदमी जाद होने वाला है ठीक है हजार वार्ड में एक लेबर रूम डालने का मेरा सपना है लेकिन समय पर हजार बच्चे हजारों का रोना धोना हजारों दिलों का पहलना उस पल का सुख कैसा लगेगा एक्सक्यूज मी मैंने क्यों गैनेकोलरजिकल स्पेशालिस्ट का कूर्स किया है यह तुम जानती हो ना यह काम करने से जो मन को शांती मिलती है वो शांती मुझे किसी और काम में नहीं मिलती है एक नौजात बच्चा मेरे हातों से भगवान के रूप में जन्न लेता है उन्हें लाने के लिए कहो और सभी को लाने के लिए ओकी डॉक्टर सर से बात हो गई लेबर रूमें ले जाने के लिए कहा है चलिए क्विक फास्ट झाल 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 करषफ Masters कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु झाल, झाल, झाल! अरे क्या हूँ रूसा क्या हूँ तब फॉल तर पास Ben मेले तो चरे किसो ऑल घय लग्या हूँ मेले क्या हूँ लग्या हूँ अभी तो यहीं पर थे क्या हूँ बच्चे गायब हो गए यहां से डॉक्टर क्या बच्चे गायब हो गए अभी तो यहीं पर थे सब लेने सब यहीं रखे थे पता नहीं कहां से ले गए चालर से डॉक्टर पता नहीं सब बच्चे कहां चले गए वाकि डॉक्टर्स को भी म कि दरने की कोई बात नहीं है अरे आप कहा जा रहे हैं अंदर जो है वो राज्य मंत्री जी की वीवी है अरे आप कहा जा रहे हो मेरीद कोई सुन्ताइडी कोई। यही सवाल तो इस राज्ये के लोग कई सालों से मुझसे पूछ रहे हैं आप इनी बच्चों को ढूंटे हुए आए ना तीन नवजाद बच्चे हैं आखिर यह क्या पागल्पन है अगर एक भिकद मां के बढ़ा है ना तो इन्हें उड़ा दूँगा अरे इन बच्चों को पैदा हुए ठीक से एक मिनिट भी नहीं हुआ अभी तक इन बच्चों ने अपनी मां का दूद तक नहीं पिया है आखिर तुम चाहते क्या हो हाँ ऐसे ही मुद्दे पे आजाओ मुझे इन तीनों मेंसे एक चाहिए बताओ इन मेंसे होम मिनिस्टर का कौन सा है डॉक्टर मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है अगर आपने मुझे सच बता दिया तो मैं बाकी दो बच्चों को छोड़ दूँगा नहीं तो तीनों को उठा ले जाओंगा ए बाल गोपल इतना टेंशन में क्यों है बताओ ना मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है सुनो मिस्टर इन बच्चों की तरफ देखो इन्होंने आपका क्या भी गड़ा है इस सवाल से कोई फाइदा नहीं होने वाला और ये बाद तुम अच्छे से जानते हो तुमने पहचान लिया तो ठीक है नहीं तो तुम जाओ यहां से आप कौन हैं? और आप क्या चाहते हैं? आपके गुस्से के वज़ा क्या है? देखिए यह अभी अभी पैदा हुए है मासे मिल नहीं पाए और ठीक से रोए भी नहीं है इन्होंने क्या भी गड़ा है? आखिर आपका मकसद क्या है? ये तो मैं नहीं जानता लेकिन इसका अंजाम पुरा होगा वेरी गुड डॉक्टर बातें अच्छी कर लेते हो अभी आपको डॉट है न? कि मैं कौन हूँ? कहां से आया हूँ? मैं सैफ उत्दीन हूँ आजादी की लड़ाई लड़ने वाला एक योद था और इसे लिए होम मिनिस्टिर के बेटे को यहां से उठाके ले जाऊँगा और अपना मकसद पूरा करूँगा इसलिए डॉक्टर मेरे सवाल का जवाब दे दे उसी में तुम्हारा फायदा है इनमें सो होम मिनिस्टर का कौन सा है? बता ना ठीक है, बताता हूँ लेकिन पहले चेक करने दो ओके पहले बच्चों के हाथों से टैक्स निकाने होगी नहीं तो और परिश्या नहीं होगी अगर जरा भी शक हुआ इसे तो तीनों बच्चों की जान खत्रे में पढ़ जाएगी लेकिन इस समय भगवान का आशिरवाद मिला और वो फोन पर बात करने में जोड़ गया सही वक्त पर मैंने उन तीनों बच्चों के हाथों से टैक्स भाड़ कर फैंक दिये कोई अंदर आएद उसे गोली मार देना आ आ ठीक है ठीक है ठीक है ख़दा आफिस यह है यह यह या फिर यह इनको पैदा हुए एक मिनिट भी नहीं हुआ है मैंने पैचा नहीं भा रहा हूँ बट आई विल ट्राए लेकिन उससे पहले मेरा एक सवाल है इन बच्चों ने और ग्रह मंत्री ने आपका क्या भी गड़ा है इट्स और जादा सवाल मत कर कहते है ना जंग में सब चायज होता है मुझे अपना मक्सद पूरा करना है अभी भी तेरे पास ताइम है डॉक्टर बता दे नहीं तो मार दूँगा जल्दी से पता इन में से कौन है वो वो बच्चा मुझे हर हाल में चाहिए बाल को पाड़ा इस मक्सद को पूरा करने का हुक्म मुझे उपर वाले ने दिया है क्या उपर वाला यही चाहता है कि ये तीनों बच्चे मर जाए जड़ा इन बच्चों की तरफ देखो यही भगवान के माया है एक बात गौर से सुन लो इन तीनों मासुम बच्चों का इस्तेमाल करके तुम सारा इल्जाम उपर वाले पर मढ़ डालो एई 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 नहीं अपनी बक्वास बंद कर तुम लोगों को पैसे चाहिए ना पैसा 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 किसको चाहिए तुझे और तेरे पूरे राज्य को खरीब सकता हूं इतना पैसा है मेरे पास पुलीस का स्टेडी में हमारा मेडिकल प्रोफेसर है उसे हमें वापस जुडाना है इसलिए तू अपनी फालतू की बक्वास बंद कर और बता इन में से मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है और नहीं बताना है तो जा यहां से और तू क्या सोसताएगी तेरी बातों से मैं अपना मकसद बदल दूँगा यह मैं जानता हूँ लेकिन इन बच्चों को बचाये रखने के लिए इने एक दवा देना बहुत ज़रूरी है और अगर इनकी जान बचानी है तो मिरा बाहर जाना बहुत ज़रूरी है वरना यह मर जायेंगे तो मरने देना जब यह मरने ही वाले है तो इनकी जिन्दगे क्यों बचाना चाहता है डॉक्टर यह बता दे कि इसमेसे मिनिस्टर का बच्चा कौन सा है उसके बाद तू दो बच्चों को आराम से लेके चला जा नहीं तो तुम्हारी जरूरत पुरी करने के लिए बच्चों का जिन्दा रहना जरूरी है अगर हिने कुछ हो गया तो बाहर सभी लोग भड़क जाएंगे मैं आपकी मदद करूँगा लेकिन इसके लिए मुझे बाहर जाना जरूरी है इजाज़त दीजी प्लीज तू जा सकता है लेकिन अगर तूने बाहर जाके पुलीस को बताने की कोशिश कीना तो मुश्किल में पढ़ जाएगा और इस हॉस्पिटल में कई सारे लोग हैं जो सब तबाह कर देंगे इसलिए होश्यारी मत करना अगर तू यहां लोटके नहीं आए तो फिर दुबारा लोटके यहां तुझे आना ही नहीं पड़ेगा इस हॉस्पिटल के अंदर ही सब दफन होके रह जाएंगे तेरे पास सिर्फ पंदरा मिनट है अगर तूने होश्यारी की तो समझ लेना सिर्फ पंदरा मिनट का वक्त है अगर इन पंदरा मिनट के अंदर कुछ नहीं कर पाया तो सिर्फ उन तीन बच्चों की जान ही नहीं बलकि पूरा अस्पताल खत्र में बढ़ जाएगा और यहां के लोगों को पता चल जाएगा तो हंगामा हो जाएगा किसी को बताए बिना और कोई दुरगट ना काटे बिना मैं कैसे और किस तरह सब को बचाऊंगा यह सब क्या है डॉक्टर मंत्री जी की बीबी को आपने ए घंटे से अंदर ही चोड़ दिया है उनकी कोई खबर तक नहीं है और आप खूम रहे हो अरे डॉक्टर साथ कुछ तो जवाब कीजिए इस अस्पताल में मुझसे मिलने कई लोग आते हैं सभी से मिलता फिरू क्या यह क्या हो रहा है कोई ठीक से जवाब नहीं दे रहा सब अपने अपने काम में बिजी है मेरे बेटे की स्थिती और इसके पोस्ट के हिसाब से हम किसी बड़े हॉस्पिटल में जा सकते थे पर सिर्फ आपकी वज़े से हम लोग यहाँ पर आये हैं देखे माजी माजी आपके बेटे को कुछ नहीं होगा आपके बेटे का सही इलाज चल रहा है मैं बूद रहा हूँ ना चिंता मत कीजिए ओके हेलो वैसे आज कौन सा दिन है याद है न आपको आप काम में बिजी होंगे इसलिए मैंने सुचा मैं ही आपको याद इला देती हूँ क्या बात है कुछ कह नहीं रहे आज 6 दिसमबर है आज हमारी शादे की सालगिरा है आज शाम को आते वक्त कुछ सामान लाना है चल दी आएगा मैं इंतिसार करूँगे झाँ झाँ शार करा दोर है झाँ πोर सुन्क Krang झाँ क्या Patreon बेन दयार सुन लो मेरे पुकार दुख के बादल खीरे दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो हरी नाम से कष्ट है निटता भगत को दर्शन देड़ो दुख के बादल खीरे दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो कर दो पापीयो कातू अब तो नाश कर गीता में कहें बचनों को साध्य कर कौरव के शर यंत्र से तूने द्रापड देता लाज बचाएं सुन ले स्वामी तू तू ही मेरा भगवान है तेरे बीना कुछ भी अब तू ना संभ है दुख के बादल खीरे दुख के बादल खीरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो मैं तूजे मैं तूजे मैं मधुर मधुरी तेरी ये मुस्कान कैसे समझो मैं तो हुना दान दिल में मेरे दर्द है क्रिष्णा भावना में बहती हो क्रिष्णा दर्द मुझे अब तो और नहीं अब सहना है जब जब तुझको देखू दिल को थन्रक मिलती है दिल दयार सुन लो मेरी पुकार दुख के बादल खेरे दुख के बादल खेरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो हरी नाम से कष्ट है मिटता भाक्त को दर्षन देड़ो क्रिश्ना तेरे भरुसे से संसर है दुख के बादल खेरे दुख के बादल खेरे नईया बीच भावर इसे तुम थाम लो क्रिश्ना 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 सर इसे लपटने के लिए कुछ लेकर आओ ओके डॉक्टर अब क्या हुआ डॉक्टर आदा घंडा रुकिया मैं अभी आता हूँ डॉक्टर आप कहां जाने पुझे राउंड्स पर जाना है बहुत सारे पेश्ना क्रिश्ना का काम निप्टाने के बाद ही बाहर जा सकते हो बेवज़ा परिशारी मत बढ़ाओ समाद गया आप अस्पताल है पेशेंस रखना पड़ता है सिर्फ मंत्री की बीवी नहीं और भी कही पेशेंस है और मेरी नजर में सभी एक बराबर है मुझे जाना ही होगा अगर आपको तकलीफ हो रहे तो हम लोग सिप्ट हो जाते हैं हम लोग जाने को तैयार है आप लोग बहुत बीज अब सिर्फ पांच मिनट बाकी है फिर्फ मैं ही नहीं इस हॉस्पिटल में तुम लोग तुम्हारे माबाप सारे डॉक्टर्स सब एक साथ ऊपर जाने वाले हैं मुझे तो मेरी जन्नत नजर आ रही है और मैं धीरे धीरे करके उसके करीब पहुंस रहा हूं और मैं जानता कि डॉक्टर आएगा, ही इस कमिंग, ही इस कमिंग, ही इस कमिंग जप्टर आएगा चार जरएगा जएगा जन्नत बंढ़ारा कि तुम्हार यॉक्टर आएगा जब और मैं ऑसे जप बाही हैं अव्मार्स अव्मार्स कर दो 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 हलो हलो अरे फोन भी नहीं लग रहा है हां सिस्टर क्या हुआ क्या बात है इलाज हो रहा है डॉक्टर अभी अंदर है है ना अंदर हम्म दीदी दीदी बहुत देर हो चुगी है डॉक्टर अंकल कहां है डॉक्टर अंकल अभी बिजी है अच्चू को क्या चाहिए पर डॉक्टर अंकल कहां गए है डॉक्टर अंकल बहुत बिजी है जैसे ही फ्री होंगे उसके बाद अच्चू से मिलने आ जाएंगे सुभा से डॉक्टर को ढूनने में लगी है डॉक्टर से मिलके उन्हें एक तौभा देना चाहती है एक गाना भी सुनाना चाहती है अब यह बैशारी क्या करें हर जगा ढूनते हुए आ रही है हुए प्रिशर के जगा है प्रणानी को ढगते हैं मैं। यह दोक्तर अंकल अब दोक्तर अंकल वेरी गुद्धर वेरी अजस फर आप्र आप्र व्स टेड़ी मिनट बाकिता दोक्टर अंकेल दोक्टर महतमारा पीचाना दोक्टर दोक्टर महतमारा पीचाना है कर रही है मैं अपना काम कर रहा हूं तुम अपना करो मैंने कहा था ना उसे डिफ्यूज करो साइफु दिन उसे डिफ्यूज करो साइफु दिन प्सक्राइब साइब साइब स्वाओ साइब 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 पत्त काम पहाज मत करना पूरे होस्पिटल को हमारे आदमी उने खेर रखा है चला की बिल्कुल भी मत करना मेरे पास जो पॉम है उस गर्टी गर्ट दबाने से पूरे होस्पिटल में तबाही मच जाएगी अगर तू होस्पिटल को बचाना चाहता है न तो तुझे मेरी बात माननी पड़ेगी जल ख़ड़ा हो जाएगा कहां जा रहे हैं आप वैसे इस खाने में कौनसा जहर मिलाए है तुरे खाने में जहर मिलाके मुझे खत्म करने की सोच रहा है तू अब तक मेरे अदमियों ने होमनिस्टर को अगवा कर लिया होगा मैं तुम्हारी तरह नहीं हूँ जो खाने में जहर मिलाँ मेरा काम जान लेना नहीं जान बचाना है और ये मेरा फर्द है हुआ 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 तुम्हार हुआ डॉक्टर मेरी बात सुना। बच्चों को आइसीओ में शिफ्ट करो। ौके डॉक्टर। हे इश्वर ये क्या है मत्यराज को डरा कर लोगों में डर पैदा करने के लिए आज मुम्मे में जो होने वाला था पाँच जोंगों पर बंस फोट उसके बारे में थोड़ा सा डाउट है परेशानिया बढ़ती जा रही है प्रिया सब कुछ जानती है और उपर से वो मेडिया में काम कर रही है वो कुछ न कुछ इसका उपाए निकालीगी इस खबर को बहुत होश्यारे से किसी को बताए बेना किसी अच्छे काबिल आफिसर तक पहुँचाय जाएगा तो इस दुरगटना से इस शहर को हम बचा सकते हैं ये तो अच्छी बात है कि वो आफिसर मौमद इकबाल को जानती है और इस वज़े से सैफ उदिन का कम्पिटर इस्तमाल करके इस खबर को मैंने उन तक पहुँचाय था हो वो कि अवी खबर को कि वो का काKA कि वो कर दो कर दो कर दो ये विल्लाट के करम से काम हो गया है मंतरी को हमने उठा लिया है हम लोग अभी तेरिस के उपर हैं उस मंतरी के बच्चा तेरे पास तो है ना उस बच्चे को लेकर तू पर आजा कुछ नहीं मैं कर पाया कर दे माफ तू मुझे को तेरा बदला लूगा मैं तो एक एक को चुन कर मारूँगा मैं तो कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कि बच्चे को थे पाया मैं तूला जारा बच्चे को कि लेकर अच्छा मैं तूला नहीं मम् थाच्चे को दूला है मैं तूछ के मैं तूला बच्छावगा हस्ती और खेलती रहती थी तू आखों का तारा तू ही तो थी कहां गए वो पल रे हस्ती और खेलती रहती थी तू आखों का तारा तू ही तो थी याद तेरी आते है अब कैसे जिऊंगा मैं कुछी नहीं मैं कर पाया तुझको न बचा पाया अब कर दो थी तू ही तू ही तू ही तू झाखों का तू ही तू ही तू ही तू है दुश्मन के नजरों में क्यूं चड़ी उसने है चेना दुनिया मेरी लूगा दुश्मन के नजरों में क्यूं चड़ी उसने है चेना दुनिया मेरी भूली थी तू मासूम थी तेरे बिन कैसे जीओंगा मैं कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कर दे माफ तू मुझे को तेरा बदला लूगा मैं तो एक एक को चुमकर मारूंगा मैं तो कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कुछ नहीं मैं कर पाया तुझको ना बचा पाया कुछ नहीं मुझे कुछ नहीं मुझे कुछ नहीं मुझे कर दूल कर दो वाल कर दो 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 झाल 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 सर बच्चों को वार्ड में ले जाकर रखना है क्या हाँ और उनके परेट्स को खबर कर देना सर ये बच्चे किसके हैं ये पैचानना मुश्किल होगा क्योंकि उनपर टैग नहीं है सर झाल सकन, सकन तो कोजे लोगाँ ये लोगाँ ये नहीं है कर दो कर दो कर दो कर दो मलिका सामदन कहा है कहा है ओके नेक्स रिपोर्ट्स सविया वफ बयन एहा है स्दिलिण गैओ S7 नक्यूस ये भी स्त्रीलिंग है सर, सुनिये ना सर, ये दोनों स्त्रीलिंग हैं हम इने कैसे पैचानेंगे अगर DNA टेस्ट करेंगे तो कम से कम दो दिन लग जाएंगे चाह ये जाएंगे ये जाएंगे सिस्टर दिनिश को भुलाओ, जाओ जल्दी करो कल शाम को आते वक्त क्या क्या हुआ मैं बताओ तुमको कुछ नहीं, कुछ भी नहीं हुआ, मैं तो ऐसे ही मजा कर रहा था मेरे मोबाइल के रेंज ना भी मिले तो भी बात कर लेता हूँ मैं दिनिश जी, डॉक्टर बालगोपल बुला रहे हैं अच्छा, आता हूं जाने मन तुम अपना फोन निकल कर दो वो कहा न फोन दो लीजे सर सर वो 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 क्या कि अवड़ हुड़ क्या कि वो कर दो सिस्टर, दोनों बच्चों को यहां लेकर आओ अज़ दोनों बच्चों को यहां लेकर आओ यही साकरिया थॉमस के बच्ची है ओके डक्टर कर दोनों इते जाओ भ OUT सकते बच्चों को यहां लेकर आओ यहां लेकर आओ अज़ इते बच्ची है झाल चाल उता हुआं मंत्री जी की बीबी का डेलिवरी केस सौल नहीं हो रहा है तो क्या हुआ अरे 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 तो चाल आट वाल गोपाल, ये मस सोच की तू चीत क्या, तेरे इस कारनामे की वज़े से, तुझे कुछ पल में अंजाम भुगतना पड़ेगा, और कुछ ही पलों के बाद, इस अस्पताल को हम लोग वम से उड़ा देंगे, यही तेरी सजा है, इस अस्पताल में हमने टाइम बॉम रखा और वो किसी भी समय फटकता है, तूने क्या सोचा डाक्टर, तू मुझे दोखा देने का, अब तेरी ये वज़ा से, यहां सारे लोग मारे जाएंगे, और ये एक बॉर है, और ये वाल्टी हास रचेगा, और इन सब की वज़ा, तू है डाक्टर सिर्फ तू, अब मैं दे अनेजैज़ का है, डाक्त फो मैं धनेजर! एर यज़, बहुतäg झाओ, बहुत Tribal टार बहुतिज़ का बछ कर दो टारे ये एफ द पसित भाता है, ये गुत जो इंसान अपनी खुद की मौत चाहता है उसे हम बचा नहीं सकते हम उससे बात करके ही काबों में ले सकते हैं बम का पता लगाने में या बम के भर में पताने में अगर ये पीचे हड़ गया तो कई लोगों की जान खत्र में पड़ सकती है वो या नहीं है इस खिड़की के तरफ से वो शाद भाग चुका है वो या नहीं है वो या नहीं है वो या नहीं है कर दो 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 बुम्हां कर दो कर दो साथ झाल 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 खब झाल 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 नसिब से उसका फोन मेरे हाथों लग गया अगर उसके हाथों में होता तो अब तक कोई दुरगट ना हो सकती थी चलो अच्छा हुआ शायद उसी का नमबर है इसी फोन के जरीए उन आतंक वादियों की साथ इसका कम्यूनिकेशन हो सकता था मंतरी के बच्चे को लेकर सैफदीन उपर आने वाला है ऐसा मेसेज आए है खंग अच्प शरत कर दो कर दो कर दो हमको इतना ही मांगता है सिर्फ एक फोन कॉल तुम फोन करके पुलिस वालों को समझाओगे तो वो हमारे सारे साथियों को लेकर वापस आजाएंगे इतना तो करोगे न नहीं तुम दोनों यहीं चांद से मारे जाओगे यह नहीं हो सकता, मेरी जान ही क्यों ना चली जाए, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा, है मिश्टर, मुझे मेरी जान से ज्यादा मेरा देश प्यारा है, बहुत बढ़िया, तुम्हारा ये लेक्चर मुझको नहीं चाहिए, बहुत सालों के बाद तुम्हारा एक बच्चा वो बच्चा मेरे आत्मी लोगों के पास है, इतना काफी नहीं है, उसके जरी हम अपने मकसद में काम्याब होगे, तब तुमको पता चलेगा, अगर बच्चा चाहते हो तो हमारे साथ मिलकर, हमारी मदद करनी ही पड़ेगी, तब ही तुम लोगों को बच्चा पाओगे, नहीं तो तेरे बच्चे को मार दूँगा, मैं तुझे सोचने के लिए कुछ वक्त देता हूँ, आराम से सोच के मुझको बताना, बच्चा चाहिए के नहीं, तु जानता है, तु किससे बात करे, पाल को बाल, ये मस सोच की तु जीत क्या, तेरे इस कारनामे की वज़े से, तुझे कुछ बल में अंजाम भुगतना पड़ेगा, और कुछ ही पलों के बाद, इस हैस्पताल को हम लोग बंब से उड़ा देंगे, यही तेरी सजा है, पाल गोपाल, मैंने तुछ से कहा था न, ये योद्ध है, ये तनी आसानी से नहीं खत्म होगा, कैसे योद्ध हो तुम, कुछ देर पहले तुमने एक बच्ची को मारा, और अब दूसरी बच्ची को भी मारना चाहते हो, इसे योद्ध कहते हैं, कहतना कि प्रहत खिएरा हो, कि प्र File को में ये झाptत, व्रै कि योलद्ध प्रहिए! कि ये लिव गजएled! कि भी झाल तुमने तुमने 僕 मैंने तुमने Seriana दोूूू। ह८झ लओ लूूूू मुझ लू 눈 ही लू ठन्यू बीदो कर दो डॉक्टर, आज आपने जो किया है, ये कोई मामूली काम नहीं है, इन्होंने और भी कई जगों पे बंब रखे थे, जो प्लान इन्होंने बनाया था, उसे आपने डिफ्यूज कर दिया, और यहां के लोगों की जान बच गई, इसकी वज़ा आप ही हैं, आज आपने जो किय अरे छोड़ो, मैंने क्या किया, ये तो उसकी इच्छा थी, मैंने पुतले की तिरह अभी नहीं किया, अगर मैं अभी नहीं करता, तो कोई और कर लेता, लोग सही कहते हैं, कि डॉक्टर के अंदर भगवान का रूप होता है, आज स्रिप मैं और यहां के लोगी नहीं, मेर जहां अधन पैदा होता है, वहाँ वहाँ पर भगवान अवतार लेते ही हैं, मैं तो एक आम इंसान हूँ, डॉक्टर, आप बहुत महान हो, आपका ये डॉक्टर शब्द आपको और भी महान करता है, इस साल का विर्दा का एवोर्ड, हम आपको ही देने माने, ये सब उसने भी किये इस पवित्र धर्ती पर, अत्याचार बढ़ाने के लिए, और दूसरों की जिन्दगी तबाह करने के लिए, कुछ लोग तुले हुए हैं, हजार नहीं, इस तरह के लाखों लोग इस काम में जूटे हुए हैं हिंदू मुसलिम सिख इसाई, सभी को समाज में एक जूट होकर रहना चाहिए, हमारे भाई चारे के इस रिष्टे को, हमें हमेशा समाज में बनाय रखना चाहिए, आजकल के नौ जवानों के दिल में जहर भर कर, उन्हें मजभब के नाम पर काफिर बनाया जा रहा है, ऐस आगे नहीं होना चाहिए, मुसलिम समाज को मद्दे नजर रखते हुए, कई लोग हमारे बीच में मुसल्मान भाई बहन जैसे रिष्टे को तकलिफ में डाल रहे हैं, इन लोगों की कोशिशों को, हमें सामने आकर रोकना होगा, जैसे हतियार और आतन को रोकने का अधिका सिर्फ पुलिस और मिल्टरी को है, ऐसा सूचना छोड़कर हम आम लोगों को ये जिम्मेदारी लेनी चाहिए, और यही हम नागरिकों का करतफ्य हैं, और उसी पल हमारे हाथ भी भगवान की तरह मजबूत हो जाएंगे, लाचार और बेबस लोगों की मदद करने से हमारा अधी अवतार भगवान जैसा हो जाएगा, हम एक दूसरे में प्यार महपत बाट कर उनकी मदद करके उनके जीवन को खुशाल बना सकते हैं, और ऐसा करके आप उनके लिए भगवान का रूप बन सकते हैं लाचार बना सकते हैं, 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 बना सकते है अब अब ये गीत आया देखो भगवान का दूत यहां सबको बचाने को विजयी हो दुश्मन को मारा है कुछ भी कहने की जरूरत क्या दुश्मनों पे पाईजे सुन लो तुम सब अब ये गीत आया देखो भगवान का दूत सबको बचाने को मतना दूत अब दूत जातर समय को औरूरतव दुश्मनों इस को माक्रावन की जरूत दूतर समय उते लिए मोना को भावावा ध। ये थेक्षाने को हमने कितने जुल्म सबको मारा सबको भगाया लड़ गया मैं दुष्टों को मारा मैं उनको नहीं छोड़ा मैं उनके सारे सपनों को तोड़ दिया सबको जड़ से मैंने उखाड दिया भगवान का दूथ बचाने आया जब जब पाप बढ़ा धरती पर तब मैंने अवतार लिया अपनों का साथ दिया उनका एक भिबाल भिबा का नहों ने दिया अच्छे कर्मों का फल अच्छा होता है दुश्मन पे पाई जीन सुन लो तुम सब अब ये गीन आया देखो भगवान का दूथ सब को बचाने इस फिल्म को दूसरे फिल्मों के मुकाबले खड़ा करने के लिए जिन लोगोंने मेरा साथ दिया है मैं उनका धन्यमात करता हूँ कई दिनों और कई महीनों की मेहनत लगती है एक फिल्म को बनाने के लिए ऐसा मैंने अपनी आखों से देखा है लेकिन ये फिल्म सबसे अलग है सिर्फ इन साथ कैमरों की मदद से केवल 19 घंटों के भीतर ही हमने इस फिल्म को पूरा किया है ऐसा इसलिए हुआ कि लोगोंने मेरा बहुत साथ दिया है साथ कैमरों के द्वारा फिल्म बनाने की ये टेकनिक इंडिया में पहली बार सकसेस हुई इसमें दिन राद बिना आराम किये जिन्होंने योगदान दिया मैं अपने लोबना सर को और हमारे मेगा स्टार स्री मोहनलाल जी को अपनी टीम की ओर से और मेरी ओर से बहुत-बहुत धन्यवाद व्यक्त करता हूँ इस फिल्म के परडूसर हमारे किया चंदर सर को भी दिल की गहरायू से धन्यवाद देता हूँ और मैं ये मैसेज सभी देशवासियों को देना चाहता हूँ कि हमें आतंकवाद का मुकाबला निस्ठा के साथ मिलकर करना होगा आज मैं अपनी इस फिल्म के मात्यम से आप सभी देशवासियों को यही समझाना चाहता हूँ कि आतंकवादियों का कोई धर्म नहीं होता और ना ही कोई मजब होता है आतंकवादी हमलों में शिकार हुए लोगों को मैं अपनी ये फिल्म समर्पित करता हूँ